तो चलिए फ्रेंड्स, एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे तीन डिफरेंट फ़ोन, तीन डिफरेंट ब्रांड्स को लेकर। लेकिन वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले अगर यहाँ देखा जाए तो हमारे चैनल एक लाख सब्सक्राइबर पर बहुत जल्दी यहाँ पर पहुँचने वाला है और आप ही के सपोर्ट से हम यहाँ तक पहुँचे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए Tech House की फैमिली के साथ। जो तीन फ़ोन मैंने रखे हैं, वीवो का यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा v40, सेकंड पे Oppo Reno twelve Pro, third position पे oneplus twelve R. Price range अगर देखें तो बिल्कुल सिमिलर सा आपको तीनों फ़ोन का देखने को मिल जाएगा, thirty five to forty thousand के बीच में तीनों फ़ोन आपको देखने को मिल जाते हैं। लेकिन डिफरेंस ऑब्वियसली यहाँ पर देखें तो स्पेसिफिकेशन में आपको देखने को मिलेगा। और अगर आप इन तीनों फोन में से एक फोन लेने का सोच रहे हैं तो बिल्कुल वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर दो तीनों फोन के डिजाइन को अगर देखें आप तो काफी प्रीमियम फील आपको रियर साइड से तीनों फोन देते हैं, क्योंकि तीनों में ग्लास बैक आपको देखने को मिल जाएगा। कैमरा कटआउट तीनों का अलग अलग मिलता है, कहीं पर आपको एलिप्स मोड में, कहीं रेक्टेंगुलर शेप में, कहीं सर्कुलर शेप में आपको यहाँ पर कैमरा सेंसर्स मिलते हैं। आपको वीवो के अंदर दो कैमरा सेंसर मिलेंगे, आपको ओप्पो के फ़ोन में तीन कैमरा सेंसर दिए और लास्ट में oneplus 12R में भी तीन कैमरा सेंसर आपको देखने को मिल जाएगा। लाइट वेट की अगर मैं बात करूँ तो फ़ोन वीवो और ओप्पो के फ़ोन काफ़ी लाइट वेट और स्लिम आपको देखने को मिलेंगे as compare oneplus twelve R से। उसी के बाद अगर आईपी रेटिंग अगर देखें तो यहाँ पर वाटर प्रूफ बॉडी फुल आपको जो है वीवो के फ़ोन में मिलने वाली है, क्योंकि I P sixty eight का रेटिंग यहाँ पर आपको मिलता है, तो वाटर अगर पानी में फ़ोन डूब भी जाता है आपको दिक्कत यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी। वहीं अगर ओप्पो के फ़ोन की बात करें तो I P sixty five का रेटिंग है और वन प्लस में I P sixty four है, तो वाटर स्प्लैश डस्ट रेजिस्टेंस कर लेगा, लेकिन वाटर प्रूफ बॉडी आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलती है। लेकिन अगर यहाँ पर थोड़ी सी अगर हार्डनेस अगर देखें बॉडी में तो obviously three D armour proof body आपको जो है यहाँ पर आपके ओप्पो के फ़ोन मिलती है, तो डैमेज और डेंट के चांस थोड़े से ज़्यादा कम इन दो फ़ोन के मुकाबले में यहाँ पर बनेंगे। तो इन तीनों फ़ोन में से डिजाइन सबसे ज़्यादा कौन से फ़ोन का आपको पसंद आया है तो कमेंट सेक्शन में मेंशन जरूर करिएगा। फ्रंट साइड से अगर देखें आप तीनों फ़ोन के अंदर तो डिस्प्ले साइज थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा आपको वन प्लस के फ़ोन मिलेगा, सिक्स पॉइंट सेवन एट इंच का डिस्प्ले मिलता है और सिक्स पॉइंट सेवन इंच का डिस्प्ले आपको ओप्पो के फ़ोन में दिया है और vivo v40 के अंदर आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का डिस्प्ले मिलता है। वन पॉइंट फाइव के रेजोल्यूशन तीनों फोन में है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट आपको तीनों फोन में देखने को मिल जाएगा। स्मूथनेस वगैरह और रेजोल्यूशन सेटिंग्स ऑब्वियसली काफ़ी बेस्ट सभी की होने वाली है। डिफरेंस क्रिएट होता है यहाँ पर आपको पिक ब्राइटनेस के मामले में, क्योंकि आउटडोर में अगर फोन आप ज़्यादा यूज़ करते हैं तो Vivo oneplus twelve R दो फोन में आपको फोर्टी फाइव हंड्रेड निट्स का पिक ब्राइटनेस मिलता है और ओप्पो के फ़ोन में फिफ्टीन हंड्रेड निट्स का पिक ब्राइटनेस आउटडोर के लिए यहाँ पर दिया है। पिक्सल डेंसिटी अगर देखी जाए तो अगर देखें तो आप यहाँ पर अगर फोर हंड्रेड फोर्टी फाइव का पीपीआई आपको वीवो के फ़ोन मिलेगा, थ्री नाइन्टी फोर पिक्सल डेंसिटी आपको मिलती है ओप्पो के फ़ोन में, और वहीं अगर 450 का पीपीआई यहाँ पर oneplus 12R में भी आपको देखने को मिल जाएगा। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो 93% के साथ आपको वीवो मिलता है। बेजल्स और चिन के साथ यहाँ पर काफ़ी छोटी होने वाली है, क्योंकि थ्री डी का डिस्प्ले आपको सभी फोन में यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। सभी फोन के डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए ग्लास अलग अलग मिलते हैं आपको। एक तरफ वीवो में स्कॉट एक्शन आपका सपोर्ट मिलता है, बट यहाँ पर ओप्पो और oneplus 12R में सिमिलर सा आपको ग्लास मिलेगा प्रोटेक्शन के लिए। Glass Victus two Corning Gorilla glass का सपोर्ट मिलता है, तो यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा बेटर हमें जो है प्रोटेक्शन ग्लास की आपको यहाँ पर जो है ओप्पो और वन प्लस के फ़ोन में देखने को मिलेगी। तीनों डिवाइस का अगर साउंड टेस्ट करें यहाँ पर तो यहाँ पर डुअल स्पीकर का सपोर्ट तो सभी फोन मिलता है, लेकिन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ हमें थोड़ी सी ओप्पो और वन प्लस में मिलती है, क्योंकि वन प्लस में आपको डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट ऑप्शन मिल जाएगा और उसी के साथ होलो ऑडियो का सपोर्ट भी आपका जो है यहाँ पर आपको वन प्लस के फ़ोन में प्रोवाइड किया गया है। और दूसरी ओर अगर देखें जाए तो डुअल स्पीकर के साथ साथ आपको और रियलिटी ऑडियो का सपोर्ट जो कि डॉल्बी एटमॉस की तरह ही काम करता है, वो चीज़ हमें ओप्पो के अंदर मिलती है। लेकिन वो स्पेशल एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ साउंड सिस्टम के हिसाब में वीवो में आपको देखने को नहीं मिलती है, डुअल स्पीकर से आपको यहाँ पर काम चलाना पड़ेगा। और एक और स्पेशल चीज़ हैप्टिक्स इंटेंसिटी आप यहाँ पर जो है सिर्फ वन प्लस में चेंज कर सकते हैं, ये आपके अपने हिसाब से कस्टमाइजेशन का कस्टमाइजेशन का ऑप्शन आपको यहाँ पर वन प्लस के अंदर दिया गया है। और जो सबसे ज़्यादा चीज़ अगर फोन में डिमांड में रहती है वो फोन का कैमरा क्वालिटी होती है। और यहाँ पर इतना अगर पे कर रहे हैं आप तो ऑब्वियसली आपको चाहिए बेटर कैमरा स्पेसिफिकेशन। तो वीवो v40 के अंदर दो कैमरा लेंस मिलते हैं। यहाँ पर आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस मिलता है, 50 का अल्ट्रा वाइड, और जाइस का कोलैबोरेशन नॉन प्रो वेरिएंट में भी यहाँ पर v40 के अंदर अपडेट के साथ आपको मिल जाएगा। तो कुछ फिल्टर्स वगैरह एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आपको मिल जाएंगे। साथ ही में स्मार्ट और लाइट कलर चेंजिंग के साथ आपको देखने को मिल जाती है। नीचे की तरफ आपको फ्लिकर लेंस में मिल जाएगा। साथ ही में अगर reno 12 pro की मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी ट्रिपल कैमरा सेटअप आता है। प्राइमरी लेंस 50 मेगापिक्सल का है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है और एक 50 मेगापिक्सल का ही टेलीफोटो लेंस ऑप्टिकल जूम के सपोर्ट के साथ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। oneplus 12R यहाँ पर भी ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ मिल जाएगा। 50 मेगापिक्सल प्राइमरी लेंस आता है और 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड और यहाँ पर एक 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस आपको देखने को मिलेगा। टेलीफोटो लेंस आपको वीवो और वन प्लस में देखने को नहीं मिलते हैं। वहीं अगर सभी फोन के वीडियो रिकॉर्डिंग कैपेसिटी की बात की जाए तो आप यहाँ पर फोर के थर्टी एफ तक रिकॉर्ड कर सकते हैं v40 में। फोर के थर्टी एफ का सपोर्ट आपको ओप्पो के फोन में मिल जाएगा, लेकिन oneplus 12R आपको फोर के सिक्सटी एफ का यहाँ पर प्रोवाइड कराती है चीज़ें। बाकी अगर अल्ट्रा स्टडी मोड अगर स्विच जैसे आप करते हैं तो आपको यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग सी चीज़ नजर आती है कि ten eighty P sixty F P S का सपोर्ट आपको ओप्पो और वन प्लस में मिलता है। वीवो में ये चीज़ स्विच होकर ten eighty P thirty F P S पर थर्टी एफ पी एस पर चला जाता है। वीडियो ऑप्शन अगर देखा जाए तो अल्ट्रा वाइड वीडियो का सपोर्ट आपको सभी फोन में देखने को मिल जाएगा। फोकल लेंथ यहाँ पर टू एक्स तक जाती है आपके वीवो के अंदर और फाइव एक्स तक सपोर्ट फोकल लेंथ में आपको ओप्पो और वन प्लस में देखने को मिल जाता है। और एक चीज़ ये है कि फोर के अगर आप शूट कर रहे हैं थर्टी एफ पी एस पर तो अल्ट्रा वाइड वीडियो का सपोर्ट आपको यहाँ पर किसी भी फोन में देखने को नहीं मिलेगा फोर के के अंदर। और जैसे कि फोर के थर्टी एफ पी एस पर अगर रिकॉर्ड करते हैं तो अल्ट्रा वाइड वीडियो यहाँ पर वीवो और वन प्लस में शूट कर सकते हैं। आपको यहाँ पर अल्ट्रा वाइड का option four K thirty F P S के सेटिंग्स पर ओप्पो के अंदर देखने को नहीं मिलता है। और पोर्ट्रेट्स के मामले में यहाँ पर आपको ओप्पो फुल बराबर टक्कर देता है, वीवो को कुछ फिल्टर्स वगैरह यहाँ पर मिल जाते हैं, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अगर चीजें चाहिए तो वो आपको वीवो में देखने को मिलती है। जैसे नाइट मोड अगर एक्टिव करते हैं आप तो नाइट मोड के अंदर भी वीवो में कुछ स्पेशल फीचर्स मिल जाते हैं, लाइक पैनोरामा का ऑप्शन मिल जाता है आपको, यहाँ पर जो एस्ट्रो मोड मिल जाता है और सुपर मून का सपोर्ट भी आपको नाइट में यहाँ पर वीवो में दिया है। लेकिन अगर देखा नाइट के अंदर तो आपको ट्राइपॉड मोड मिल जाता है, कुछ यहाँ पर अल्ट्रा वाइड शूट वगैरह भी नाइट में भी आप दोनों फोन में ओप्पो और वन प्लस में यहाँ पर कर पाएंगे। मोर वाले ऑप्शन की अगर बात की जाए तो ड्यूअल वीडियो का सपोर्ट सभी फोन मिल जाएगा। हाई रेजोल्यूशन पचास मेगापिक्सल का सपोर्ट सभी फोन में दिया है। स्लो मोशन वगैरह आपकी आपको सारे फोन मिल जाएगा, लेकिन स्पेशल डेडिकेटेड माइक्रो का सपोर्ट आपको यहाँ पर वन प्लस में मिलता है। और इन दो फोन में ऑब्जेक्ट के क्लोज अगर जाते हैं तो वहाँ पर माइक्रो यहाँ पर स्विच कर जाता है। सेल्फी सेंसर के मुकाबले में अगर एक चीज़ देखी जाए कि ओप्पो और वीवो में ज़्यादा बेस्ट क्वालिटी निकल कर आती है आपको, कि दोनों में आपको फ्रंट में पचास पचास मेगा पिक्सल का सेंसर मिलते हैं और अल्ट्रा वाइड वीडियो वगैरह का ग्रुप सेल्फी वगैरह आप जो है यहाँ पर वन एक्स का सपोर्ट आपको मिल जाएगा।
और यहाँ अगर देखें तो आप टू एक्स तक नॉर्मल फोटो के अंदर दोनों में सपोर्ट ले सकते हैं। अल्ट्रा वाइड फोटो और वीडियो भी यहाँ पर जो है आपकी शूट वीवो और ओप्पो में हो जाएगी। और रेजोल्यूशन सेटिंग अगर मैं बात करूँ तो फोर के तक जाता है आपका ओप्पो और फोर के तक ही जाता है यहाँ पर वीवो। दोनों में फोर के थर्टी एफ तक आप वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। Ten eighty P sixty F P S का सपोर्ट भी आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही में अल्ट्रा स्टडी मोड भी आपको फ्रंट साइड पर है, तो स्टेबल वीडियोस भी आप दोनों फोन यहाँ पर क्रिएट कर पाएंगे। और वहीं अगर वीवो के अंदर कुछ फिल्टर्स की मैं बात करूँ तो जाइस के फिल्टर फ्रंट साइड पर वर्क नहीं करते, लेकिन आपको वीवो के कुछ फिल्टर्स यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तीनों डिवाइस के अंदर प्रोसेसर क्वालिटी अगर देखी जाए तो आपको ओएस सिस्टम सभी में अलग मिल जाएगा। एक तरफ फनटच ओएस फोर्टीन का अपडेट वीवो में आता है, कलर ओएस 14.1 का सपोर्ट आपको ओप्पो के फोन मिलता है और ऑक्सीजन ओएस 14.0 का सपोर्ट आपको OnePlus 12R में मिल जाएगा। वहीं अगर देखें आप तो प्रोसेसर की क्वालिटी स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री का सपोर्ट वीवो में दिया है और डायमेंसिटी सेवेंटी थ्री हंड्रेड का सपोर्ट आपको ओप्पो के फ़ोन में देखने को मिल जाएगा और वन प्लस के फ़ोन में आपको स्नैपड्रैगन एट जेन टू का सपोर्ट मिलता है। तो स्लाइटली बेटर परफॉर्मेंस और थोड़ा सा ज़्यादा आपको वन प्लस के फ़ोन में ज़्यादा यहाँ पर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिलेगा, क्योंकि आप गेमिंग वगैरह अच्छे कर सकते हैं। यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन एट जेन टू के सपोर्ट का यहाँ पर देखने को मिलेगा। सभी फ़ोन में रैम एक्सपेंशन की बात करें तो आप यहाँ पर बारह जीबी तक बढ़ा सकते हैं Oppo Reno twelve pro में, और OnePlus 12R में आप आठ जीबी तक एक्सटेंड कर सकते हैं और आठ जीबी का ही सपोर्ट आपको वीवो के फ़ोन में मिल जाएगा। रैम टाइप थोड़े डिफरेंट है, L P D R four X पर बेस्ड आपके वीवो और ओप्पो का फ़ोन आता है, L P D R five X पर बेस्ड आपका यहाँ पर जो है OnePlus 12R आपको देखने को मिल जाएगा। यूएफएस स्टोरेज टाइप की अगर बात करें 3.1 पर बेस्ड ओप्पो और वन प्लस का फोन आता है, लेकिन वीवो के फोन में आपको यूएफएस स्टोरेज टाइप 2.2 का ही सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा। और सबसे क्लीन यूआई की बात की जाए तो वन प्लस नो डाउट, क्योंकि इसमें किसी भी तरह के ब्लॉटवेयर एप्लीकेशन आपको देखने को नहीं मिलेंगे, जो कि वीवो और ओप्पो में भर भर के आपको नजर आ जाएंगे। कनेक्टिविटी की बात करें तो वाईफाई सेवन का सपोर्ट और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी 5.3 पर बेस्ड आती है वन प्लस के फोन में, और दोनों फोन में वाईफाई सिक्स के साथ साथ 5.4 ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आपको वीवो और ओप्पो में देखने को मिल जाएगी। कुछ स्पेशल फीचर्स की बात करें तो सभी फोन के अंदर ऑब्वियसली एआई का इरेजर का ऑप्शन मिल जाता है। किसी भी अनवांटेड ऑब्जेक्ट को अगर आपको रिमूव करना है तो वो यहाँ पर सारे फोन में आप कर सकते हैं। तो ये हमें चीज़ काफ़ी बेस्ट लगती है कि आप सभी फोन के अंदर कोई सा भी ऑब्जेक्ट अगर देखें अनवांटेड चीज़ें तो वो आप अपने हिसाब से यहाँ पर रिमूव कर सकते हैं इरेजर की हेल्प से। तो प्रोसेसर के बाद कुछ स्पेशल फीचर्स की बात की जाए तो एआई का सिस्टम आपको सारे फोन मिल जाएगा, जैसा कि आप किसी भी अनवांटेड ऑब्जेक्ट को अपने हिसाब से यहाँ पर फोटो वगैरह में इरेज कर सकते हैं। तो ये काफ़ी बेस्ट चीज़ है। जैसे कि वीवो में कोई सा भी अगर ऑब्जेक्ट है आप तो उसको ईजी तरीके से टैप करें, थोड़ा सा वर्किंग में लेगा और यहाँ पर सारी चीज़ें उसके अनवांटेड चीज़ें यहाँ पर रिमूव हो जाएगी। वो सारी चीज़ें आपको ओप्पो और OnePlus 12R में देखने को मिल जाती है। सभी फोन का बैटरी बैकअप की अगर बात की जाए तो आप देखते हैं दो फोन आपके सामने काफी स्लिम निकल कर आते हैं और बड़ी सी बैटरी भी आपको मिल जाएगी। वीवो के अंदर आपको मिलता है पचपन सौ एमएच का बैटरी, एटी वोट का चार्जर बॉक्स में अवेलेबल है, टाइप सी पोर्ट के साथ फोन आता है। ऊपर की तरफ आपको आयर ब्लास्टर का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। वहीं अगर reno 12 pro की बात करें तो यहाँ पर आपको बैटरी पाँच हज़ार एम एच की ही मिलती है और लेकिन चार्जर कैपेसिटी एटी what का चार्जर बॉक्स में अवेलेबल है, टाइप सी पोर्ट के साथ। ऊपर की तरफ आपको आयर ब्लास्टर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। लेकिन OnePlus 12R यहाँ पर वेट में तो ऑब्वियसली सभी फ़ोन से हैवी है, इसमें भी इसके साथ आपको पाँच हज़ार पचपन सौ एम एच की battery, type C charger capacity, लेकिन हंड्रेड वाट का बॉक्स में चार्जर आपको देखने को मिल जाता है। तो नो डाउट सबसे ज़्यादा फास्ट चार्जिंग भी आपको जो है वन प्लस के फ़ोन मिलती है। अराउंड थर्टी मिनट्स में ये फ़ोन फुल चार्ज यहाँ पर ये हो जाएगा। तो सभी फ़ोन के प्राइस पॉइंट को लेकर अगर बात की जाए तो वीवो यहाँ पर जो है बेस्ट वेरिएंट अगर देखा आठ जीबी एक सौ अट्ठाईस वाला वेरिएंट भी अवेलेबल है, लेकिन अगर बारह जीबी दो सौ छप्पन जीबी वाला वेरिएंट अगर आपको लेना है तो ये करीब करीब उनचालीस हज़ार कीमत में आपको देखने को मिलता है। कुछ ऑफर डिस्काउंट लगाकर ये चीज़ आपकी कम हो जाएगी।
ओप्पो का फ़ोन देखें तो यहाँ पर ये बेस वेरिएंट बारह जी बी दो सौ छप्पन जी बी के साथ लॉन्च हुआ है, तो इस फोन की कीमत यहाँ पर सैंतीस हज़ार है। इसमें आपको ऑब्वियसली यहाँ पर ऑफलाइन ऑनलाइन मार्केट में डिस्काउंट मिल जाएंगे। OnePlus 12R यहाँ पर प्राइस ड्रॉप इस फोन का आ चुका है। अगर आठ जी बी को अट्ठाईस जी वाला वेरिएंट लेते हैं तो आपको करीब करीब यहाँ पर छत्तीस सैंतीस हज़ार मिलता है, और बारह दो सौ छप्पन जी पर जाते हैं तो ये भी थर्टी नाइन में फोर्टी थाउजेंड कीमत में आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको ज़्यादा सब, सबसे बेस्ट कौन सा फ़ोन लगा है, क्योंकि हमने अगर चीज़ नोटिस करी है कैमरे के रिगार्डिंग अगर चीज़ देखी जाए तो ओप्पो और वीवो में ज़्यादा बेस्ट है, कुछ फिल्टर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वीवो के फ़ोन मिल जाते हैं, लेकिन स्लाइटली बैटरी और परफॉर्मेंस का लेवल हमें थोड़ा सा बेस्ट वन प्लस में देखने को मिला है। तो फ्रेंड आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए Tech House की फैमिली के साथ।